असलाम लेकूम फ्रेंज है अर्वान नमस्ते आप से सकाल जी तो कैसे आप लोग में आम सहे हैं मैं हूँ मैं आप दें हम जिसको रेक्शन चैनल टुपाइब बहुत ही ज्यादा सब्सक्राइब किजिए और ज्यादा से ज्यादा हमारे वीडियो को शेयर किजिए आज कि जो कश्मीरी है रिबाह इमरान जी कि वीडियो में इनवाइट और ना किया है तो उनका रहे जानेंगे पाकिस्तान में जो हो रहा अभी और इंडिया के बारे में प्लीज वीडियो को अन तक टेका चैनल को सब्सक्राइब कीजिए का जया साब वीडियो को शेयर किजिए कि अवाथी फेमिस परस्नालिटीज ने जोईन किया है डार जवेद साफ की बात के रहे तो वोल्ड पैंक ने बड़ अच्छा काम के रहे है अर्फाना बिजनस मोमन भी हैं कि अच्छा चानल भी चला रहे हैं इसे इलावा बहुत से काम के रहे हैं इंके चैनल को भी सब्सक् कि अच्छा कर लिया गया जो इसके बाद यहां पर सिचुएशन वही वो भी सब के सामने तो उसके बाद हम देखे हैं कि जी ट्वेंटी पाकस्तान में तो ये करेंट सिचुएशन चल रही हैं इसमें जवेद साहब जो है वो त्यारियां कर रहे हैं और इन से आज पूनो का शुक्रिया. फ्रिंकि शुक्रिय। जुक्लित हीज़। जी जवेसाँ बतायेगा गैसे चल रही हैं काश्मीर में। देखे बाहर जैको अट्कुन्सुमिर दो थेखें पीज़। अबनार मेन्य में ग्रहां पन only that sound, ये और उनने कम्सीन पमें इंव करặt काश्मेर, बार्वा स्ट्जिश्म आंगे कीष्मिए सो कि बारी खान भीलन कॏंओ क्षमिड वुर्यान श्रीज रिर्य वेतिन घ्यर्स्याओं याके क्षमिर वात रीजयल इन da पह अजूज़ ऑने पारिए ऑना दोस्तु सब्सक्राइब कर यह के अच्छिक वो कि अच्छि के नॉट सी कि अच्छिक पार इना कर दो डियत ख़कर बोल्बैब टोस्तु कि अच्छिक बोल्पनीज कर तो सी च्छिक अच्छिक आवग जबार इस वर गिंदैन पर प्रफिक आर आरे किस YOUR那麼 dif dow 65 हैं तोंपनर के इस्यक्यान कारश अप्वकार ओड शम्र शीक उनल्य तो!!! या तो डिर बेंग कर लिगाम far और स?". isen वेंनोब संवाल मोर्डी मिलोमि उस्यक्यान कैसा रारिक भूंटरी कर दो मेर ये उन्हों, वर्म्ट धान।, कन दोल कोव Ee doing the मने पोले की वर्âyवाज major में अधान। अजो और में लुबंद आपन अथी है यह गजित सन्हेट आपना मैं आपाया है मैं मेरा ग Allahोओ, कोट्डू बही इसान आपन काफा हो मिले झाफान तर रिवस्टमें प्रीज का सब्सक्राइचिन अपांटी कि अथुटी लोगारी आपधर प्रचिनी कर फेल्ट ही आफ एल अज प्रिचिन अप्रचिनन धन्रख पूरिसम का विजुटिन फेडिश्म, परल गुंके प्रिज़न का बेसे प्रच्मिर हो तर प्रच्मिर का संद पर इबनुम्स्टर के लिगा कृष्मीर काश्मीरी को प्रश्मॉरी की। ऊर्शू के लिगा लगारे, नजिवारंग रिफ्टीम। रिए्ट जो के लुड़ दागने बकाने काश्मीर के लिए रिगन। इब हुटू जिएक गेडिटी आप हो इंदे़ फिए लिए काश्मी भूम पर बाड होग कोड़ को थो पूल इसके पर फिजुन कि गवर्ट इसके एक बोड़ा इंपक्ते हो जायका धिदा कि अब समय कर देट होगा कि अप्सक का सब्सक्राइब हो जाएगा कि यहां पर इस तरह की प्रपरेशन चल रही है तो जो जुमो कश्मीर में अभी के देश में जो प्रपरेशन चल रहे हैं वह काफी जोर शोर पर है कि यहां प्रपरेशन चल रहे हैं तो जुमो कश्मीर में अभी कर दिया है जैसे कुछ प्रजेक्ट का जैसे मैं काफी प्रजेक्ट को जो देख रहा हूं उनका जो ताइम लाइन था वह दसने बरता लेकिन अब जी 20 बीटिंग होने के नाते जो है उनका ताइम लाइन पहले प्रजेक्ट करके आपको इन यह दिनों में कंप्लीट करना है तो समार्ट सिटी जो है श्रिनगर सिटी को जो है एक दुनिया के लक्षे पर लाया जा रहे है और बहुत ज्यादा अच्छी इनो जुनिया की बहुतरी इंजिनियरिंग टेक्नोलोजी को यूडिलाइज किया करने के जो तरीके हैं उनंको ट्रेक करने के लिए तो लोग भी आगे आ रहे हो dosको जो है पूरी जुम्य कश्मीर की जुम्य मेर की जो जो है बेस्को एक मत्बत कदम दे जिए कि दो पहलुं है जी तुनिया कि एक टराउमिक ड्यवलपमैंटी का वा जाएगा उसमें जो ह हमारा थूरिस्म है, हमारा जू लेड है, हमारा जो हैंडी क्राफ्स है हमारा जो एकर्डेड है छो हमारा किसी है उसका जो है पूरे दुनिया में फ़र दुफ हो जाएगा उसके साथ छात मैं यह बहूं कर यह?, डिप्लोमेटिक निय है द्धाय हिए 75 है जो पाकिस्तान जो च मतला है यहां पर जो है लोग इस चीज पो तया करते हैं लोग सामने आ और बोल दे HilWhen किस दर गाया गया है सजा आ है और जो पूरा इक रस्ता है के नाम से मश्रूर है तो उसको कितनी अच्छाई के साथ सजाया गया है और जिन प्लेसेस पर जी टॉन्टी के डेलिगेशन जो विजिट करेंगे तो उन प्लेसेस को भी वह आरणी गर्मेंटे ने उन पर काफी ज़्यदा पैसा इंवस्टि किया था लेकिन इस चीज चलते आप जो विए पाजिटिव मेसेज राईट जो हमारी इमेज क्रेट की गए थी तो यू नो थी कंट्रीज के तो जो उन्हें ने इमेज क्रेट की थी पूरे वल्ड मैकी हमारा एक बाद मेंग था वह में अब जो है देरे-देरे खतम हो जाएगा और एक मस्पत एकदाम है 15 55 यू नो पूरी कंट्री में जो है इस तरह के इवेंट होंगे और उसमें जुमो कश्वीर जो है उसका इवेंट खास इवेंट माने जाता है और इसके चलते चलते लास्ट तू-3 यहर से जो डिवलप्मेंट होई है देखे श्रिणागर सिटी को जो है यूनिस्पो का दर बनाए यह हमारा हैंडी क्राइश और अग्रिकर्ट्र है इंड प्रोडिक्स को जो है इंटरनाशनल प्लैट्पार्म पर शोकिस करने का मूंका मिलेगा इसके साथ साथ काफी यूनो कश्मीरी अवाम जो हमारी जो यून को उनको उनका एक होप है कि हमारे जो एमो यू हैं जो मिलेंड डिफेटेंट कंट्रीज एंकि 20 मौधिन 20 कंट्रीज के यूट डेलेग्ट आ रहे है तो उनकी जो कंपनीज हैं बड़ी बड़ी जो वहांके ट्रेडर्स हैं जो वहांका यून्यन हैं उनके साथ हमारा मा यू होगा और उसके चलते जो हैं हमारा जो पूरा कल् अच्छा अर्फाना मेरा आपसे क्रिस्टन है कि G20 में पूरी दुनिया के बड़ी बड़ी सुपर पावर कंट्री में वो शर्कत करेंगी और वो किश्मीर में भी आएंगी इमरान खान की अनिर बात करें तो इमरान खान ने टाइम पे युनाइट निशन में बहुत बड़ी आपके सामने तुब लिंगा किश्मीर यूर्फाना आप इसको कैसे देख रही इसका क्या इंपक्ट पड़ेगा कि जी टूनिटि का इंपक्ट जो है पाकिस्तान पर अलरेडी बुरा पड़े गया है लाइक आपके फॉरीन मिनिस्टर आए उन्होंने मतलब पहले तो नहो हमारे प्राइमिनिस्टर जी की तुनला किसी के साथ की थी एक सेक्ट एक से अनदर थिंग हमने रिस्पेक्ट से उन्हें बुलाया वो हिंदुस्तान आए उनका एक अच्छा यहां पर रोल रहा उन्होंने ट्वीटर पर ट्वीट किया कि आम गोईंग गोवा तो मैं इंज हुई उन्हें और यह तो पहली बार हुआ कि 12 साल से कोई पाकिसान से हिंदुस्तान आया जब यहां पर आये यहां पर उन्हें अपनी स्पीच दी इंटर्वीउस दिये सब कुछ ठीक ठाक हुआ उसके पाद पाकिस्तान जाने के बाद उन्होंने क्या कहा कि अगर G20 की है कि जो देश, जो देश के मिनिस्टर्स अपने पाकिस्तान को नहीं संभाल पा रहे हैं वो किसी और मतलब चीज पर उन्हीं उठा ही नहीं सकते और आपके नवाबजादे यानि की अपने फॉरिन मिनिस्टर बिलावल भटू जी वो चाहते थे कि उन्हें यहां पर शहज अगर कहीं पर अपनी स्पीज देते थे तो वो कश्मीर को एक मसला कहते थे तो क्या हो गया मुझे तो लगता है कि कश्मीर उन्हों ने वापिस छीन लिया उल्टा उनको उनकी प्राइम मिनिस्टरी से बेदखल कर दिया उसके बाद जब वो रेलीज निकाल रहे हैं मतलब अब आप देखिए कि आपके पाकिस्तान में कितनी फ्रीडम है हमारे यहां पर कोई प्राइम मिनिस्टर अगर उसको निकाल भी दिया जब है जब वो रेलीज निकालता है कोई उनकी रेलीज पे इंपक्ट नहीं पड़ता भारत जोड़ो यात्रा कहां से स्टार्ट हुई और कश्मीर के किस कोने पे आके खतम हुई इससे पहले भी कितने लोग कश्मीर में रेलीज निकाल चुके हैं तो हमने देखा नहीं कि कोई रेलीज निकाल रहा है कोई पॉजिटिव मैसेज दे रहा है तो उसको आपकी जो है सरकार के दौरा लिगल नोटिस आता है और फि कि किसी और पे उंगली क्या ही उठा सकते हैं और हिंदुस्तान का थो उन्हें पता है कि उंगली उठाने वाले कि हम हिंदुस्तानों जो हैं उंगली का की देते हैं इससे पहले भी बहुत बार हमें देखने को मिला तक इस तरीके से पाकिस्तान ने हम पे सवाल उठाए कश्म को मसला नहीं कहेंगी तो उनके चैनल को देखेगा कौन प्यार्पी कैसे मिलेगी तो हम जो है उनके लिए एक वो है कि हाँ मतलब कोई भी लिटरली आप चैरल खोलो पाकिस्तान का जब भी खोलो वहां पर चल रहा होता है कि कश्मीर में ये है कश्मीर में और तो जीने का हक कर्liक को नहीं समय सकते हूं हमारे कश्मीर को क्या ही समाह लेंगे ये मैं आपको बता दू की कश्मीर है हम जो कश्मीरी ओर रचेवरडेडी हैं हम overwhelm का येयूज को लेकर कि पूरी hacemos देखे मैं बोलूँगी कि पहली भी यहाँ पर सरकारे थी, उन लोगों ने क्या कर लिया, अगर तब उन्होंने कश्मीर को अच्छे तरीके से बनाया होता तो आज यह जरूरत ही नहीं पड़ती, है ना, तो यह एक, मैं किसी पॉलिटिकल पार्टी को यहाँ पर रिप्रेज आप देखो कि आर्टिकल 370 से पहले हम कश्मीरियों को, अगर हम कहीं भी जाते थे, तो हम पे एक टैग लगा हुआ होता था, कि यह तो कश्मीर से है, यह पत्थर मारते होंगे, क्लास 8 की बात है, मैं तो बाहर स्कूल में पढ़ी हो, मेरी तो एजुकेशन जो भी हो बाहर से होई है, तो मैं शिलॉंग में at that time study कर रही थी, तो मुझे, जब मैं क्लास में जाती थी, तो मुझे बोलती है, तुम तो वो हो ना कश्मीरी जो पत्थर लेके रोड पे आते हो, तो हमारी यह इमेज बनी हुई थी, आर्टिकल 370 से पहले, हर कश्मीरी को शक की नजर से देखा जाता था, यह कहा किया कि कहीं इसके पास हत्यार तो नहीं है, इसके पास कुछ है तो नहीं, किनकी वज़े से उन होरियत के so-called leaders की वज़े से, जो जिनोंने कश्मीर, जो है अपने बाप की जागीर समझी थी, वहीं मैं आपको बता दूं कि after article 370 क्या हुआ, जिस त दोनों को compare करो कि इस टाइम budget में किसको जादा authority दी गई है, तो इसका यही आंग सी भाषा में यही मतलब है कि कोई भी G20 मीटिंग में कुछ उखाण नहीं सकता है, जैसे कि हमारे पडोसी मुलक ने कहा, कि नहीं, अगर G20 मीटिंग होगी तो हम यह कर लेंगे, भाई, तु हमारी smart city project चल रहे हैं, उन पे काम हो रहा है, जो भी यहां पर जितनी भी need होगी, उन सब को fulfill करने की कोशिश भी की जाएगी, और हो भी रही है। अब ही तक भैन है, इनको पता नहीं किस दिन खोला जाएगा, लेकिन फिर एक दम से बांद होगी, पता नहीं सवजा क्या है, लेकिन में क्वेस्टिन उनने कश्मीर के हवाले से किया, कि जो जीट्वेंटी की मीटिंग जो हो रही है, उसका क्या impact पड़ेगा कश्मीरियों मतलब जैसा कि बिलावल बुट्व पाकिस्तान आए, तो उन्होंने बोला कि अगर जीट्वेंटी मीटिंग वहां पर होगी, तो हम ना मतलब इसको रोकने की कोशिश करेंगा, मतलब क्यों उनका कश्मीर है, वो जीट्वेंटी की वहां पर मीटिंग करें, आप अपने हमारे कंडरी का हर रोज कितने बिलियन का नुकसान हो रहा है, लोगों के कारबार बांद पड़े हुए है, सब हर तरफ इतना लग ना मचा हुआ है, दूसरी तरफ इंडिया को हम देखते हैं, वो तरकी की रहों पर चल रहा है, जीट्वेंटी की मीटिंग आपको पता है, काई के यह वजुतुर आ वर पकली को सब्सक्रार शोचार को मोहाला चाहरा scripts, और ऑप यह लुगों फिरेंग दों सब्सक्राइंगे कश्मीर ही, सि마 बिल्कुल सरी नागर में होने से जाग चाहरी तो हमने बहुत जाधा वीडियुस पर रेक्शन दिया जैसा कि हमने वहां जब आप देखते हैं तो इसमें लाइटिंग जलती है तो प्रिज बनाए जा रहे हैं आपको पता है तो लोग ज्यादा चाहिए ज़्यादा चाहिए जब आपको पता है कि जीट्विंडिक में इतने ज्यादा कंट्री बड़े बड़े शामिलों वाले जब वो यहां पर आएंगे देखेंगे कि इतनी ज़्यादा किश्मीर में डिवैलपमेंट इतना साफ सुतर है तो वो अपने लोगों को जाकर वहां पर बताएंगे उनके मीडिया भी तो यहां पर आएगी तो फिर देखेंगी सब क कारपेट बनाते हैं और निक्या-क्या कि बनाते हैं वह भी बोल रहा है उसके वी ट्रेड हम करेंगे और उससे कितने ज्यादा इनको फाइदा होगा तो आपको पता ही जब इन्वेस्ट किया जाए तो फिर वहां से बहुत ज़्यादा आपको अर्निंग भी स्टार्ट हो जाती है हर बंदा इन्वेस्ट इस वे जैसे करता है क्योंकि उसको पता होता है यहां से मुझे बहुत ज्यादा नहीं होगी अभी कश्मीर नहीं थी इन सो सतर अर्टिकल से पहले जो था इतना डवैलप नहीं था जैसे एरफाना जो मनीर है उन्होंने भी बोला कि यहां प तो अच्छा लगा दे कि काश के हमारे कंट्री के भी हलात बेटर हो जाया है लेकिन अभी तो सुरत है अलबे काबू हो चुकी है अगर देखते आने वाले वकत में क्या होगा तो वीडियो कैसे लगी प्लीज बताएगा चैनल के सब्सक्राइब की दिगा पिर मिलता है अक बताईब काईब।